हेलो बच्चों, तो इस वीडियो में हम लोग कक्षा आठवीं विषय गणित की वर्कशीट को सॉल्व करने वाले हैं, जो कि माह February की है। ठीक है, तो आप लोगों की अभी फरवरी माह की वर्कशीट आपको मिल गई होगी। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। इसमें जो भी क्वेश्चन होंगे सभी क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। तो आपकी ये गणित की वर्कशीट है जो कि आपकी 2020-21 की है और माह February की है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको विद्यार्थी का नाम दिया गया है, तो यहाँ पर अपना नाम लिखना है। यहाँ पर आपके पिता का नाम यानी कि अपने पापा का नाम लिखना है। यहाँ पर शाला का नाम यानी कि अपने विद्यालय का नाम लिखना है। ठीक है, आप जिस भी विद्यालय में पढ़ते हो। इसके बाद में यहाँ पर आपको कक्षा लिखना है, तो कक्षा आठवीं लिखना है। ठीक है, तो कक्षा आठवीं की। इसके पहले यदि आपने इंग्लिश की वर्कशीट नहीं देखी है तो इसका सॉल्व वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उस लिंक पर क्लिक करके देख सकते हो। ठीक है, उसमें पूरा सॉल्व बताया गया है, सभी प्रश्नों के आंसर एकदम परफेक्ट बताए गए हैं बच्चों, तो सभी देख लीजिए आप अच्छे से और अपनी वर्कशीट को सॉल्व कर लीजिए। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, इसमें जो आपको सभी प्रश्न दिए गए हैं सभी प्रश्नों के आंसर आपको बताएंगे। तो अपनी वर्कशीट को निकाल लीजिए और सभी के आंसर टिक करते जाइए और लिखते जाइए। ठीक है, परफेक्ट आंसर बताए जाएंगे। तो इसके पहले आप चैनल को यार सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना और अपने दोस्तों में यार इसे व्हाट्सएप पर और जो फेसबुक होता है अपना, तो उस पर शेयर कर दीजिए ताकि वो भी अपनी वर्कशीट को सॉल्व कर लें। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्या दिए गए हैं, सही विकल्प दिए गए हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि यदि एक पासे को फेंका जाता है तो सम संख्या आने की संभावना बताना है आपको। तो एक पासे में कितने अंक होते हैं बच्चों, छह अंक होते हैं। एक पासे में एक से लेकर छह अंक होते हैं, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छह अंक होते हैं। ठीक है, और आपको सम संख्या, तो देखिए यदि आपको यहाँ पर यहाँ पर देखते हैं, एक पासे में होता है एक दो तीन चार पाँच छः अंक होते हैं। तो यहाँ पर आपको पहले सम देखना है, सम क्या क्या है। देखिए यहाँ पर एक तो दो सम हो गई, एक चार हो गई यहाँ पर सम, और एक छः हो गई। तो यहाँ पर एक दो तीन सम हो गई, तो तीन सम हो गई और टोटल कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः। तो प्रायिकता कैसे निकालते हैं, आपको प्रायिकता यानी कि संभावना निकालना है, वही प्रायिकता कहलाती है। तो कुल संभव परिणामों की संख्या बटे कुल परिणामों की संख्या। ठीक है, कुल आपके जो यहाँ पर देखिए सम संख्या आने की प्रायिकता बताना है, तो सम संख्या एक दो तीन बार आ सकती है, तो तीन लिखिए और टोटल कितनी है छः, तो यहाँ पर देखिए तीन बटे छः हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन दिया गया है तीन बटे छः, तो इसका आंसर ए वाला परफेक्ट आंसर होगा। यदि आपको एक बटे दो होता तो यहाँ पर इसको डिवाइड करते, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाता, एक बटे दो। यदि एक बटे दो दिया होता तो हम लोग क्या करते, एक बटे दो लगा देते, लेकिन यहाँ पर डायरेक्ट तीन बटे छः, तो अपना आंसर क्या होगा बच्चों, तीन बटे छः होगा। ठीक है, इसी प्रकार आपका जो सेकंड क्वेश्चन दिया गया है तो इसको देख लीजिए, यहाँ पर क्या दिया गया है, ए बी सी डी एक आपको आयत दिया गया है। तो यहाँ पर पाँच से पाँच सेंटीमीटर यानी कि पाँच एक्स सेंटीमीटर एक भुजा दी गई, एक तीन एक्स दी गई है। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसमें कुछ नहीं कहा है तो डायरेक्ट आपको पाँच एक्स गुणे तीन सेंटीमीटर, तीन वाई सेंटीमीटर इसका आंसर लिख देना है, यानी कि बी नंबर का आपका आंसर हो जाएगा। इसके बाद आगे देखते हैं। तो बच्चों देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, एक आकृति दी गई है जिसमें क्या पूछा है, डाइस में शीर्षों की संख्या बताना है आपको। तो डाइस में शीर्षों की संख्या कितनी होगी, आठ होगी। ठीक है, इसके बाद में आगे देखिए, दी गई आकृति का अनुमानित क्षेत्रफल बताना है आपको। देखिए इसका क्षेत्रफल आप निकालोगे तो लगभग आपका 18 वर्ग इकाई आएगा, ठीक है। तो इसका आंसर आपको डायरेक्ट बी वाला लिख देना है। इसके बाद आगे देखिए तो यहाँ पर क्या दिया गया है, बारह एवं तेरह के वर्ग के बीच की कितनी संख्याएं होगी। तो पहले आप बारह का वर्ग निकालोगे, फिर तेरह का वर्ग निकालोगे, ठीक है, और दोनों को उसमें से माइनस करोगे तो वर्ग की संख्याएं आपकी निकल के आएंगी चौबीस, ठीक है। चौबीस इसका आंसर परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं तो यहाँ पर आपको प्रश्न क्रमांक दो में क्या दिया गया है, खाली स्थान दिए गए हैं। तो रिक्त स्थान की आपको पूर्ति करना है। तो यहाँ पर देखिए दो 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 तीन चार पाँच तीन चार तीन पाँच चार तीन चार पाँच का बहुलक है। तो यहाँ पर बहुलक वो होता है जो सबसे अधिक बार आता है। तो देखिए यहाँ पर तीन है जो एक दो तीन चार बार आया है। देखिए तीन चार बार आया है, चार है जो वो भी चार बार आया है, एक दो तीन चार बार आया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका बहुलक क्या होगा, तो इसमें आप बहुलक तीन लिख सकते हो, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका तीन आंसर सही हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए एक कार एक लीटर पेट्रोल में एक्स प्लस टू किलोमीटर चलती है तो वह बाई लीटर पेट्रोल में कितनी चलेगी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर आप बाई एक्स प्लस दो इस प्रकार लिख सकते हो। और यहाँ पर आपको किलोमीटर भी लिख देना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर किलोमीटर दिया गया है तो यहाँ पर भी क्या आएगा, किलोमीटर आएगा, इस प्रकार लिख देना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर खालिस्तान त्रिविमीय आकृति में आकृति शीर्ष व किनारा का अभाव होता है। तो बच्चों इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में दे देंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए यदि किसी वर्गाकार आकृति की भुजा का माप तीन गुनी कर दी जाए, यानी कि तिगुना कर दिया जाए, तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा, तो उसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा बच्चों, उसका क्षेत्रफल हो जाएगा नौ, ठीक है। इसके बाद देखिए सात सौ के वर्ग में शून्य की संख्या बताना है, तो सात सौ के वर्ग करोगे आप तो वहां पर आपके चार शून्य आएंगे, ठीक है। कितने आएंगे, चार शून्य आएंगे। देखिए इस प्रकार आएंगे। देखिए यहाँ पर देखिए यदि हम लोग सात सौ का वर्ग निकालेंगे तो सात सौ गुणित सात सौ तो करेंगे ना, सात सौ गुणित सात सौ करेंगे तो सात सतन्या के उनचास हो जाएंगे और चार जीरो यहाँ पर इस प्रकार लिख देंगे। तो देखिए यहाँ पर कितने जीरो आए, चार जीरो आए ना, तो यहाँ पर क्या आंसर होगा, चार जी चार हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक तीन में क्या दिया गया है, अच्छे से देखिए, ध्यान से देखिए और अपनी वर्कशीट में लिखते जाइएगा, ठीक है। और चैनल पर नए हो यार तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक विद्यार्थी अपने विद्यालय के मैदान में वृत्ताकार पथ पर जिसका व्यास कितना दिया गया है, बयालीस सेंटीमीटर दिया गया है, पर दौड़ता है वह सात चक्कर कितनी दूरी में तय करेगा। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए कि एक विद्यार्थी अपने विद्यालय के मैदान में वृत्ताकार पथ पर जिसके व्यास दिया गया है, त्रिज्या नहीं दी गई है, व्यास दिया गया है बयालीस सेंटीमीटर, कितना दिया गया है, बयालीस सेंटीमीटर दिया गया है। तो आपको सात चक्करों में कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी, तो आप बयालीस गुणे सात कर सकते हो ना, तो उसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार, तो आप इस आ, इस आंसर को लिख लीजिए। प्रश्न क्रमांक जो आपका कौन सा था, प्रश्न क्रमांक कौन सा था आपका, प्रश्न क्रमांक थ्री था, ठीक है, प्रश्न क्रमांक तीन। तो इस आंसर को फर्स्ट में लिख लीजिए। और जो आपका जो सेकंड क्वेश्चन था तो क्वेश्चन भी देख लेते हैं क्या था। देखिए यहाँ पर देखिए सेकंड क्वेश्चन में एक आकृति दी गई है जिसमें देखिए हिंदी 90 परसेंट दी गई है, मराठी पैंसठ परसेंट, गुजराती अस्सी परसेंट और बंगाली सत्तर परसेंट, तमिल पचपन परसेंट। ठीक है, तो आपको क्वेश्चन के आंसर देना है ग्राफ को देखकर। ठीक है, तो कौन सी भाषा सबसे अधिक बार बोली जाती है, यानी कि अधिक बोली जाती है, तो यहाँ पर देखिए सबसे ज़्यादा अंक क्या दिख रहा है आपको, 90। तो हिंदी है जो आपकी 90 यानी कि नब्बे, नब्बे दिया गया है, तो नब्बे प्रतिशत आपकी कौन सी भाषा बोली जाती है, हिंदी बोली जाती है। कौन सी बोली जाती है, हिंदी बोली जाती है। ठीक है, इसके बाद में आपको बताना था कि यदि उपरोक्त भाषाओं को बोलने वाले विद्यार्थी की संख्या 720 है तो तमिल भाषा बोलने वाले विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो इस प्रकार यहाँ पर देखिए जो आपका फर्स्ट आंसर था तो इस प्रकार निकालना था, बयालीस गुणे सात दो सौ चौरानवे मीटर। इसके बाद में आपको सेकंड दिया गया था कि सबसे अधिक बोली जाने वाली कौन सी भाषा, तो नब्बे परसेंट हिंदी है और ए नंबर का आंसर हो गया। इसके बाद में जो बी नंबर का आंसर आपका था तो इस प्रकार लिखना है आपको सात सौ बीस गुणित पचपन परसेंट का पचपन का मतलब गुणा, तो 720 गुणित पचपन परसेंट यानी कि पचपन बटे परसेंट को मतलब होता है एक बटे की सौ। तो यहाँ पर हम पचपन बटे की सौ लिख लेंगे और इसको यदि हम लोग काटेंगे यानी कि डिवाइड करेंगे तो इसका आंसर क्या आएगा, तीन सौ छियानवे आ जाएगा। ठीक है, तो तमिल बोलने वाले विद्यार्थियों की संख्या तीन सौ छियानवे हो जाएगी। ठीक है, इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक चार। तो देखिए बच्चों प्रश्न क्रमांक चार में क्या दिया गया है। प्रश्न क्रमांक चार में दिया गया है सरिता के पिता की आयु है उनचास वर्ष, उनकी आयु सरिता की आयु की तीन गुने से चार वर्ष अधिक है, सरिता की आयु ज्ञात कीजिए। इसके बाद इसके बाद सेकंड भी क्वेश्चन इसमें दिया गया है इस प्रकार। देखिए चित्रानुसार यदि तीन सेंटीमीटर गुणे तीन सेंटीमीटर गुणे तीन सेंटीमीटर विमा वाली दो घनाओं को परस्पर सटाकर रखा जाए तो परिणामी घनाभ की विमाएं क्या होगी। तो इन दोनों के आंसर एक साथ देख लेते हैं। तो आपको इस प्रकार जो लाइन दी गई है इनमें लिखते जाना है। ठीक है, तो बच्चों देखिए प्रश्न क्रमांक चार के ए रहे आपके आंसर। तो आप जल्दी से लिख लीजिए या फिर आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप वीडियो को रोककर लिख लीजिए। इसके बाद हम लोग प्रश्न क्रमांक पाँच देख लेते हैं। तो बच्चों प्रश्न क्रमांक पाँच में देखिए यहाँ पर एक गोला मतलब एक आकृति गोल टाइप की दी गई है। इसमें पूछा गया है एक टायर दिया गया है, एक क्या है, टायर दिया गया है, टायर है। दिए गए टायर की बाहरी भीतरी व्यास क्रमशः बयालीस सेंटीमीटर और पैंतीस सेंटीमीटर है। यानी कि जो बाहरी बाहरी आपकी व्यास होगी, बाहरी वाला बाहरी वाला हिस्सा होगा उसकी व्यास होगी बयालीस सेंटीमीटर और जो भीतरी होगी तो उसकी पैंतीस सेंटीमीटर होगी। तो टायर का बाहरी भीतरी व्यास का क्षेत्रफल और उनका अंतर निकालना है। ठीक है, इसके आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन हुआ। और इसके बाद में देखिए यहाँ पर इसका सेकंड क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि टायर को लुढ़काने पर उसके छह चक्रों में चली गई दूरी। तो दोनों के आंसर एक साथ देख लेते हैं। तो देखिए तो बच्चों आप जल्दी से लिख लीजिए, आपके प्रश्न क्रमांक फर्स्ट का ए आंसर रहा, पूरा का पूरा सॉल्व है। वृत्त का क्षेत्रफल निकाला है जो कि बाहरी है और भीतरी क्षेत्रफल भी निकाला है, तो बाहरी क्षेत्रफल आपका ए हो गया और भीतरी क्षेत्रफल ए हो गया और उसका दोनों का अंतर निकालना था तो इसमें से इसको घटा देंगे, यानी कि बाहरी क्षेत्रफल माइनस भीतरी क्षेत्रफल, तो इन दोनों का अंतर आ जाएगा। तो आप इस सवाल को अच्छे से अपनी वर्कशीट में लिख लीजिए, एक बार वीडियो को यहाँ पर रोकिए और अच्छे से लिख लीजिए, या फिर आप स्क्रीनशॉट लेते बनता है तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर लिखते रहना है। ठीक है, इसके बाद में जो आपका सेकंड क्वेश्चन था उसी का प्रश्न क्रमांक पाँच का, तो उनका भी देखिए टायर की बाहरी व्यास बयालीस सेंटीमीटर थी, छह चक्रों में चली गई दूरी निकालना था, तो इस प्रकार बयालीस गुणित छः करके आप इस प्रकार निकाल सकते थे। तो इस, इसको भी आप जल्दी से लिख लीजिए। इसके बाद प्रश्न क्रमांक छः देखते हैं। तो बच्चों प्रश्न क्रमांक छह में देखिए क्या दिया गया है, एक विद्यार्थी के दो सत्रों का प्रदर्शन किया गया है। यहाँ पर देखिए हिंदी, अंग्रेजी, गणित विज्ञान, सामाजिक विज्ञान सभी के अंक दिए गए हैं, प्रथम सत्र और द्वितीय सत्र दिया गया है। इसके बाद में इसमें कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो इनको भी देख लेते हैं क्या दिया गया है। विद्यार्थी ने प्रथम सत्र में किस विषय में अधिकतम एवं किस विषय में न्यूनतम अंक प्राप्त किए प्रथम सत्र में, तो देखिए इसका आंसर क्या हो सकता है। प्रथम सत्र में देखिए यहाँ पर प्रथम सत्र जो आपका दिया गया है, इसमें यदि बात करें सबसे अधिक अंक, तो यहाँ पर देखिए प्रथम सत्र दिया गया है सबसे अधिक अंक गणित में प्राप्त किए, देखिए पचासी, और सभी में कम है तो गणित में सबसे ज़्यादा अंक पचासी मिले, और सबसे कम अंक किस में मिले, तो यहाँ पर देखिए हिंदी में मिले हैं। यही क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि विद्यार्थी के प्रथम सत्र में सत्र में किस विषय में अधिकतम, तो आप लिखोगे गणित में पचासी अंक, और किस विषय में न्यूनतम, तो हिंदी में कितने मिले, देखिए पैंसठ मिले। तो इस प्रकार लिखना है। सेकंड क्या दिया गया, विद्यार्थी का गणित विषय के प्रदर्शन में सुधार का प्रतिशत ज्ञात करना है। तो देखिए इसका आंसर कुछ इस प्रकार होगा। देखिए यहाँ पर पहले आप इसका देख लीजिए, प्रथम सत्र में सबसे अधिक अंक गणित में पचासी अंक, तो इस प्रकार लिख देना है अपने वर्कशीट में, और सबसे कम अंक हिंदी में पैंसठ अंक, और आपका जो सेकंड था तो इसका दस आंसर हो जाएगा। इस प्रकार आपको लिख लेना है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो देखिए बच्चे प्रोजेक्ट कार्य देख लीजिए, प्रोजेक्ट कार्य है जो कि आपको स्वयं करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या दिया गया है, माँ के हाथ की चूड़ी, बहन के हाथ की चूड़ी, रोटी, प्लेट, थाली और जो भी वस्तु यहाँ पर आप लिख सकते हो, तो उनकी त्रिज्या लिखना है। तो अपनी माँ के हाथ की चूड़ी देखिए, उसकी त्रिज्या आप चेक कर लीजिए कितनी है, यहाँ पर लिख दीजिए, व्यास लिख दीजिए, परिधि और क्षेत्रफल। और जो भी आप यहाँ पर डेटा लिखोगे, यानी कि जो भी यहाँ पर आप जानकारी लिखोगे, उसी के अनुसार आपको प्रश्नों की आंसर देना है। जैसे कि यहाँ पर पूछा गया है सात रोटियों की कुल पर कितनी परिधि होगी, तो यहाँ पर आपने रोटी की त्रिज्या लिखी होगी, व्यास लिखी होगी, परिधि लिखी होगी, तभी तो आप इसका आंसर दे पाओगे। इस प्रकार आपको ये करना था। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए यार, अपने दोस्तों में से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। Thank you.